पडूसी मुल्क पाकिस्तान में महंगाई की मार पढ़ती जा रही है। पाकिस्तानी मीडिया में छपी खबर के मुताबिक पिछले साल दिसमबर में भी कुछ ऐसे ही हलात बने थे जब यहूं के लिए काफी मुश्किले पैदा हो रही थी। अब फिर से इस साल अक्टूबर में यही हाल हो गया है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दिसमबर तक हलात और भी गड़ सकते हैं। दाम में बढ़ोतरी के बाद पाकिस्तान में आनाज असोचोशन में सरकार से अफिल की है कि उन्हें फंड दिया जाए। ताकि वक्त पर फसल पैदा हो सके और दाम में कटवती आ पाए। हलात ये हैं कि ना तो केंदर सरकार ना ही किसी प्रांथ की सरकार की ओर से फंड देने का फरोसा दिलाए गया है। महंगाई ने पाकिस्तान में हाहकार मचा रखा है लेकिन इमरान सरकार अब भी सोई हुई है और कश्मीर के सपने देख रही है वो भी बुलेट प्रूफ कारों के साथ। पाकिस्तान की जंटा महेंगाई को लेकर बिहाल है लेकिन इम्रान सरकार अब भी कशमीर के लिए वेचयन है बता जा रहा है कि पाकिस्तान की ओरस्ते रूस से गेहूं की खेप मंगाई गई है रूस से आ रहा दो लाख मिट्रिक टन इस महीने पाकिस्तान पहुँच जाएगा पाकिस्तान में अब प्रधानमंतर इमरान खान को प्रस्ताव भिजा जाएगा कि रूटी की तरह ही गेहूं चीनी और चिकन के दाम फिक्स किये जाएं दूसरी और पाकिस्तान में बीज को लेकर भी मारा मारी मची है इसानों और बीज कर्पोरेशन ने सरकार से 24 घंटे के अंदर दाम तै करने की मांगी है एक्सपर्ट ने इसके बढ़ने की आशंकर जताई है पाकिस्तान में महंगाई की वज़ा ये भी है कि उसे भारत से पंगे नहीं लेने चाहिए थे क्योंकि उसी के लिये फैसलों ने उसे इस हाला तक पहुचाया है भारत से वेपारिक रिष्टों की समापती के साथ ही पाकिस्तान ने महगाई की मार जहलनी शुरू कर दी थी भारत की तरफ से पहले जो सामान सस्ति किम्तों पर पाकिस्तान को दिये जाते थे, अब दोनों देशों के बीच वैपार रुखने से पाकिस्तान को वो नहीं मिल पा रहे हैं बेसिक चीजों की कमी की वज़े से किमतों में बढ़ोत्री हुई और परिणाम वहां के आवाम को भुगतना पड़ रहा है दूजर रिपर्ट भारत तक